दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आपको फ्लिपकार्ट के गिफ्ट कार्ड या फिर गिफ्ट वाउचर को खरीदना है और उसके बाद आपको उसका कैसे यूज़ करना है। इस वीडियो में मैं आपको पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि फ्लिपकार्ट का जो ई गिफ्ट वाउचर है या फिर गिफ्ट कार्ड है उसका आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और किस लिए आपको यूज़ करना है। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि अगर हम किसी को बर्थडे गिफ्ट देते हैं तो आप जो है गिफ्ट वाउचर दे सकते हैं। किसी की शादी का आपको उनको जो है गिफ्ट देना है तो आप पैसे के तौर पर जो है आप गिफ्ट कार्ड वाउचर दे सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी जगह आप जो है गिफ्ट कार्ड वाउचर का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कैसे आपको गिफ्ट कार्ड वाउचर को खरीदना है। दोस्तों फ्लिपकार्ट ई गिफ्ट वाउचर खरीदने के लिए आपको सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन से फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। हमने यहाँ पर पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है। अब आप यहाँ पर ओपन करेंगे। जैसे आप यहाँ पर ओपन करते हैं आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा कैटेगरीज, तो आप कैटेगरीज के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर सारी की सारी कैटेगरीज खुलकर आ जाएगी। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है गिफ्ट कार्ड्स का, आपको गिफ्ट कार्ड्स के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर गिफ्ट कार्ड किस किस टाइप के आपको मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर बर्थडे का गिफ्ट कार्ड दे सकते हैं, बेस्ट विशेज़ का, वेडिंग का, और भी बहुत सारे अदर में अगर आप जाते हैं तो बहुत सारे आपको यहाँ पर जो है गिफ्ट कार्ड वाउचर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर आप बैक करते हैं तो भी आपको यहाँ पर जो है अलग-अलग टाइप्स के यहाँ पर जो है ब्रांड्स भी नज़र आते हैं। तो अभी हमें ई गिफ्ट वाउचर को बाई करना है, उसके बाद उसको redeem करना है। तो उसको redeem करना और बाई करना बहुत ही आसान है। आप अगर अदर में जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि किस टाइप का आप जो है वाउचर खरीदना चाहते हैं और कितना अमाउंट का खरीदना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मान के चलिए कि अगर हमें किसी को जो है सौ रुपये का गिफ्ट वाउचर देना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, जितना का भी आपको करना है अपने हिसाब से चेक कर लेंगे। और यहाँ पर जो है याद रखिएगा, आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर जो है बाय now का एक ऑप्शन नज़र आएगा, तो आप बाय now पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जिनको जिनके लिए भी आप गिफ्ट वाउचर खरीद रहे हैं उनका नाम आप यहाँ पर टाइप करेंगे, उनका ईमेल आईडी क्या है, आप ईमेल आईडी में अपना ईमेल आईडी भी यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसी ईमेल आईडी को आप दोबारा से यहाँ पर एंटर कर लेंगे और यहाँ पर आप कुछ भी मैसेज यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हैप्पी बर्थडे, हैप्पी एनिवर्सरी या ईटीसी, कुछ भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हमने यहाँ पर डिटेल्स को फिलअप कर लिया है और हमने comment में हैप्पी बर्थडे डियर लिख लिया है और यहाँ पर हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका एड्रेस ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू करते ही आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब आपको यहाँ पर पेमेंट करना है, तो पेमेंट आप कैसे करना चाहते हैं अपने हिसाब से आप कर लेंगे, जैसे यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हैं, credit card, debit card, ATM card से भी कर सकते हैं। तो अभी हमें यूपीआई से करना है, हमने सेलेक्ट किया और हम यहाँ पर करेंगे कंटिन्यू। कंटिन्यू करते ही आप यहाँ पर अपना जो है गूगल पे से भी कर सकते हैं, पेटीएम से भी कर सकते हैं, चाहे तो आप डायरेक्टली जो है यूपीआई आईडी को भी यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी हमें पेटीएम से करना है, हमने सेलेक्ट करके रखा हुआ पहले से ही पेटीएम, और यहाँ पर पे नाउ करेंगे और पे नाउ करते ही अब आपको यहाँ पर डायरेक्टली पेमेंट करनी है। तो चलिए हम यहाँ पर पेमेंट करेंगे और जो भी हमारा यूपीआई पिन है ना उसको हम यहाँ पर एंटर कर लेते हैं और ओके कर लेते हैं। थोड़ा सा आपको वेट करना है। अभी यहाँ पर आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है और आपको इस तरीके से यहाँ पर जो है आपका वाउचर यानी कि आपका ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी आप देख पाएंगे यहाँ पर ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अब आपको एक काम करना है, आपने जिनका भी ईमेल आईडी एंटर किया था यहाँ पर आपको उनका जीमेल आईडी को यहाँ पर ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे फ्लिपकार्ट की तरफ से एक ईमेल आ चुका है। अगर आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी सौ रुपये का यहाँ पर गिफ्ट कार्ड वाउचर मिला है और इसको आपको redeem कैसे करना है तो ध्यान से देखना आपको। यहाँ पर आपको गिफ्ट कार्ड का एक सीरियल नंबर मिलेगा, उस नंबर को आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। तो आप प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम करेंगे इसको कॉपी और इसके अलावा हमें ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर जो है पिन की। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वाउचर का यहाँ पर पिन भी है और ये वाउचर की अमाउंट है। तो चलिए अब जानते हैं कि कैसे आपको जो है इस वाउचर को redeem करना है। तो वाउचर redeem करने के लिए आपको दोबारा से फ्लिपकार्ट ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर आपको कैटेगरीज के ऊपर करना है और यहाँ पर गिफ्ट कार्ड दोबारा से जाएंगे और यहाँ पर have a flipkart gift card आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले एंटर करना होगा गिफ्ट कार्ड, जो भी हमने कॉपी किया था इसको हम पेस्ट करेंगे और जो भी हमें पिन मिला था जीमेल पे, तो अब हम उस पिन को भी यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारा पिन क्या है। अभी आप देखेंगे ये हमारा पिन है, इसको भी हम यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर जो है पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एंटर कर लिया है। अब हम अप्लाई करेंगे। अप्लाई करते ही आप देखेंगे गिफ्ट कार्ड ऐड सक्सेसफुली हो चुका है। चलिए अब जानते हैं कि आपको गिफ्ट कार्ड का बैलेंस कैसे चेक करना है। आप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको अकाउंट के ऊपर क्लिक कर लेना है। अकाउंट पर क्लिक करते ही नीचे आएंगे तो नीचे आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको जो है माई कार्ड्स एंड वॉलेट का एक ऑप्शन दिखेगा। अभी यहाँ पर फाइव ट्वेंटी नाइन रुपीज़ दिख रहा है। आप यहाँ पर जो है व्यू डिटेल के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आप देख पाएंगे जो अमाउंट हमारा है वो 529 है, लेकिन अभी हमें चेक करना है सौ रुपये जो हमने अभी ऐड किया था। तो व्यू ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप देख पाएंगे कि अभी हमने सौ रुपये का अभी गिफ्ट वाउचर यहाँ पर ऐड किया है। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो भी आप यहाँ पर गिफ्ट वाउचर जो है ऐड करते हैं उसको आपको यूज़ कैसे करना है। तो जैसे मान के चलिए कि आपने कोई प्रोडक्ट को बाय करना है, जैसे हमने यहाँ पर वाटर बोतल एक जो है परचेज़ करनी है, तो आप जो भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं आप सबसे पहले यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पर फिल्टर लगा लेता हूँ और मुझे ये बोतल ख़रीदना है, इसका प्राइस है थर्टी रुपीज़ और यहाँ पर फिफ्टी वन रुपीज़ इसका डिलीवरी चार्ज है। मैं यहाँ पर बाय नाउ करूँगा और उसके बाद मेरा एड्रेस यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। मैं कंटिन्यू करूँगा और कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं सबसे ऊपर यहाँ पर गिफ्ट कार्ड्स का एक ऑप्शन है। आपको बस इस बॉक्स को टिक करना है क्योंकि अभी हमारा यहाँ पर बैलेंस है फाइव ट्वेंटी नाइन रुपीज़ और यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे अब आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पर अमाउंट जो है जीरो हो जाएगा और जो आपका गिफ्ट कार्ड का अमाउंट है ना उससे डायरेक्टली आपका पैसा कट जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करना है। ऑर्डर पर क्लिक करते ही आपका यहाँ पर जो है ऑर्डर बुक हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से फ्लिपकार्ट पर ई वाउचर खरीद कर उसका यूज़ कर पाएंगे।